हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ गेहूँ के आटे से पेड़े बनाकर तैयार करेंगे। इन्हें बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत कम समय में बनकर ये तैयार हो जाते हैं, वो भी बहुत कम सामान से। अब जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो घर पर आप इन्हें एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आप इनका ठाकुर जी को भोग भी लगा सकते हैं। चलिए तो बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने एक भारी तले का बर्तन लिया है, उस पर रखेंगे एक स्टेनर और एक कप यहाँ पर हमने गेहूँ का आटा लिया है। ये नॉर्मल आटा है जो हम घर में खाते हैं। सबसे पहले इसको हम लेंगे छान। पेड़े बनाने के लिए गेहूँ के आटे को छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो भी इसमें लम्स हो वो निकल जाएंगे। तो लीजिए, आटा हमारा छन चुका है। अब हम इसे गैस पर रख देते हैं और गैस की फ्लेम लो रखते हुए इसको हम भूनेंगे। गैस की फ्लेम आप लो से मीडियम ही रखिएगा, क्योंकि आटा बहुत जल्दी जल जाता है। हाई फ्लेम पर हम इसको नहीं भूनेंगे और इसे हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें हल्की हल्की सी महक ना आने लगे। चलिए तो इसे लगातार चलाते हुए हम पहले भून लेते हैं। गेहूं के आटे के पेड़े बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा आटा अच्छे से भुने। अगर हमारा आटा अच्छा भुना होगा तो हमारे पेड़े भी बहुत अच्छे से बनेंगे। इसलिए गैस की फ्लेम कर देंगे हम लो से मीडियम और इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। हल्की हल्की सी आटे में खुशबू आने लगी है। अब इसमें हम डाल देंगे घी। घी भी हम एक साथ नहीं डालेंगे, पहले हम दो चम्मच घी डालेंगे और इसको अच्छा अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे। घी के जो लम्स बनते जाएंगे स्पैचुला से उसको भी फोड़ते जाएंगे और इसको वापस से चलाते हुए भून लेंगे। हल्का सा आटे का कलर ब्राउन हो चुका है और ये देखिए बहुत अच्छी सी खुशबू इसमें आने लगी है। अब गैस की फ्लेम कर देंगे लो और इसको लगातार चलाते हुए हम भूनेंगे। वापस से थोड़ा घी इसमें और डाल देंगे और फिर से इसे चलाते हुए भूनेंगे। लम्स को स्पैचुला से ही हम फोड़ते हुए चले जाएंगे और ये देखिए कितना बढ़िया आटे में कलर आ चुका है और इसमें बहुत बढ़िया खुशबू भी आ रही है। बचा हुआ घी भी हम इसमें डाल देते हैं और वापस से इसको फिर से हम भून लेते हैं।
एक कप गेहूँ के आटे में हमने आधा कप घी डाल दिया है। अगर माप से कहें तो यहाँ पर हमने आठ चम्मच घी डाल दिया है। आटा काफ़ी हल्का हो चुका है और आपको देखने से ही लग रहा होगा कि आटे ने घी भी छोड़ दिया है। बहुत अच्छे से आटा हमारा भुन चुका है। बस एक दो मिनट के लिए इसे चलाते हुए हम और भून लेते हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल हमने लो ही रखी है और लो फ्लेम पर ही हम आटे को चलाते हुए भून रहे हैं। पेड़ों के लिए हमें डार्क ब्राउन आटा भुना हुआ चाहिए। अब गैस की फ्लेम हम कर देंगे बंद और दो तीन मिनट के लिए इसे और भूनेंगे क्योंकि बर्तन काफ़ी गर्म है। अगर हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे तो आटा हमारा जल सकता है। दो तीन मिनट इसे चलाते हुए थोड़ा सा हम ठंडा करेंगे, फिर इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तीन चम्मच यहाँ पर हमने मिल्क पाउडर डाल दिया है क्योंकि हमने इसमें कोई भी दूध का यूज़ नहीं किया है। मिल्क पाउडर डालने से पेड़ों का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते तो बिना मिल्क पाउडर के भी आप पेड़े बना सकते हैं। अच्छे से मिल्क पाउडर को भी आटे में कर लेते हैं मिक्स। और ये देखिए कितने बढ़िया आटा भी हमारा काफ़ी ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी आप तभी डालिएगा जब हमारा आटा थोड़ा ठंडा हो। गरम आटे में चीनी मत डालिएगा। यहाँ पर हमने आधा कप पिसी हुई चीनी ली है। हमने यहाँ पर पिसी हुई चीनी का यूज़ किया है। आप यहाँ पर बूरा का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब आटा थोड़ा ठंडा हो तभी आप चीनी डालिएगा, क्योंकि चीनी गरम आटे में अगर आप चीनी डालेंगे तो हमारे पेड़े नहीं हलवा बन जाएगा। अच्छे से चीनी को भी हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर दो तीन इलायची का पाउडर डाल देते हैं फ्लेवर के लिए। साथ में डाल देंगे दो से तीन चम्मच दूध। दूध हमने यहाँ पर इसलिए डाला है जिससे पेड़े हमारे अच्छे से बंध जाएंगे। दूध की जगह आप घी भी डाल सकते हैं, लेकिन घी का यूज़ हमने यहाँ पर नहीं किया है क्योंकि फिर पेड़ों में बहुत ज़्यादा घी हो जाता। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और आटे को थोड़ा सा ठंडा भी कर लेते हैं। ये देखिए दूध को भी हमने अच्छे से आटे में कर दिया है मिक्स और हमारा ये बेटर पेड़े बनाने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब चलिए बनाते हैं हम इसके पेड़े। थोड़ा सा पेड़ों का बेटर लेंगे, हथेलियों से ही थोड़ा सा एक लड्डू सा बनाएंगे और फिर उसे चपटा कर देंगे। ये देखिए इस तरह से चिकना कर लेते हैं इसको।
आप पेड़े चाहें तो इस तरह से भी पेड़े बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब इस पर आप अगर कोई डिज़ाइन डालना चाहें तो एक डिज़ाइन टूथपिक से भी आप बना सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, सब तरफ हल्का सा प्रेस करते जाएंगे और ये एक डिज़ाइन हमारी बनकर तैयार हो गई। ये देखिए, इस तरह से की भी डिज़ाइन पेड़ों पर अच्छी लग रही है। ये देखिए कितना बढ़िया पेड़ा हमारा लग रहा है, बिल्कुल मार्केट जैसा। दूसरी एक और डिज़ाइन हम आपको बताते हैं। कांटे से भी आप इसको एक डिज़ाइन दे सकते हैं। ये देखिए अच्छी लग रही है ना। पर आज जो हम पेड़ा बनाएंगे वो पेड़ा मेकर से बनाएंगे। ये है पेड़ा मेकर। एक छोटा सा हमने लड्डू बना लिया है। अब दो से तीन बार इसे हम करेंगे प्रेस और बहुत बढ़िया पेड़ा बाहर निकल के आएगा। ये देखिए, दो तीन बार मैंने इसे प्रेस किया और ये देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया पेड़ा हमारा बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, मार्केट से भी बढ़िया पेड़े और वो भी बहुत कम सामान में घर पर ही बनकर तैयार हो गए। इन पेड़ों को बनाने में हमें 20 मिनट लगे। आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही बढ़िया पेड़े घर पर ही बन जाते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एकादशी पर इस बार आप अपने ठाकुर जी को इन्हीं पेड़ों का भोग लगाइए। थैंक यू.